हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग LINES AND ANGLES के बारे में पढ़ेंगे। LINES AND ANGLES के बारे में पढ़ने से पहले हमें पता होना चाहिए कि लाइन किसको बोलते हैं, एंगल क्या होता है, लाइन सेगमेंट क्या होता है, एरो क्या होता है। तो सबसे पहले हम लोग लाइन सेगमेंट के बारे में पढ़ेंगे। लाइन सेगमेंट का मतलब होता है कि एक फिक्स डिस्टेंस, जैसे 5 सेंटीमीटर का एक लाइन सेगमेंट खींचना है तो ये दोनों तरफ से इसका जो पॉइंट होता है ये फिक्स पॉइंट होता है। मतलब इधर भी फिक्स पॉइंट हो गया, इधर भी फिक्स पॉइंट हो गया, मतलब इसका लाइन सेगमेंट का लेंथ फिक्स होता है। बट अगर हम लाइन की बात करें तो लाइन दोनों तरफ से इधर भी इनफाइनाइट जाएगा, इधर भी इनफाइनाइट जाएगा, मतलब फिक्स लेंथ का नहीं होगा। लाइन सेगमेंट फिक्स लेंथ का होता है। अगर कोई बोलता है कि 7 सेंटीमीटर का एक लाइन खींचो तो वो गलत है, लाइन नहीं लाइन सेगमेंट होगा, क्योंकि फिक्स लेंथ को लाइन सेगमेंट बोलते हैं। अब हम एरो की बात करें तो एरो में एक तरफ से तो फिक्स पॉइंट होता है, एक तरफ से इनफाइनाइट तक जाते रहता है, तो ये भी फिक्स लेंथ का नहीं होता है। उसके बाद हम एंगल की बात करें तो एंगल का मतलब होता है किसी भी टू साइड्स, मान लो ये एक साइड है और एक साइड ये है, तो इन दोनों के बीच ये वाला जो, ये दोनों के बीच जो झुकाव है उसको हम एंगल बोलते हैं। फॉर एग्जांपल ये एक साइड है, एक ये साइड है, तो इन दोनों के बीच जो ये वाला पोर्शन है इसको बोलते हैं एंगल। ये इतना रहेगा तो इतना एंगल बढ़ेगा तो ये एंगल बढ़ रहा है, ये 90 डिग्री होगा। इसके अंदर वाला सारा 90 डिग्री से छोटा एक्यूट होगा और इससे बाहर सारा सारा ऑब्ट्यूज होगा। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे अगर कोई भी टू लाइन, मान लो एक लाइन ये है और एक लाइन ये है, कोई भी टू लाइन एक दूसरे को अगर इंटरसेक्ट करता है, मतलब एक दूसरे को कट करता है, तो हमेशा ये एंगल और ये एंगल सेम होता है और ये एंगल और ये एंगल सेम होता है। जैसे इसमें दिखाया गया है कि ये लाइन इस लाइन को कट कर रहा है तो इसमें एंगल ए हमेशा एंगल बी के इक्वल होगा, angle A equals to angle B और एंगल डी हमेशा एंगल सी के इक्वल होगा। इस दोनों को हम लोग वर्टिकली अपोजिट एंगल बोलते हैं। एंगल ए और एंगल बी इक्वल होगा और एंगल डी और एंगल सी इक्वल होगा और इसको हम बोलते हैं वर्टिकली अपोजिट एंगल। उसके बाद हम लोग देखेंगे पैरेलल लाइंस किसको बोलते हैं। पैरेलल लाइंस बोलते हैं अगर टू लाइंस के बीच हमेशा डिस्टेंस सेम रहे, दोनों के बीच हमेशा डिस्टेंस सेम रहे, इनफाइनाइट डिस्टेंस तक वो कभी मिले नहीं, तो उसको हम बोलते हैं पैरेलल लाइंस।
और अगर कोई भी टू पैरेलल लाइंस को अगर कोई थर्ड लाइन इंटरसेक्ट करता है, कोई भी टू पैरेलल लाइन को अगर कोई तीसरा लाइन कट करता है या इंटरसेक्ट करता है तो उसको हम बोलते हैं ट्रांसवर्सल लाइन। कौन सा लाइन बोलते हैं? Transversal line. अब हम LINES AND ANGLES के जो मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट है उसके बारे में पढ़ेंगे कि जब कोई भी टू पैरेलल लाइन को कोई थर्ड लाइन यानी कि ट्रांसवर्सल लाइन कट करता है तो कौन-कौन से एंगल सेम होता है। एक तो हम, हम लोगों ने वर्टिकली अपोजिट एंगल देखा, यहाँ पे भी एक लाइन दूसरे लाइन को कट कर रहा है, that means हमेशा एंगल बी और एंगल डी इक्वल होगा और एंगल ए और एंगल सी इक्वल होगा, क्योंकि ये दोनों वर्टिकली अपोजिट एंगल है। तो angle A equals to angle C और angle B equals to angle C, जिसको हम बोलेंगे वर्टिकली अपोजिट एंगल। दूसरा हम लोग सेम देखेंगे, यहाँ पे भी एक वर्टिकली अपोजिट एंगल है, इस लाइन को ये कट कर रहा है, that means angle F और एंगल जी इक्वल होगा, एंगल ई और एंगल एच इक्वल होगा, ये दोनों इक्वल होगा और ये दोनों इक्वल होगा, यहाँ पे ये दोनों इक्वल होगा और ये दोनों इक्वल होगा। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि एंगल बी और एंगल एफ ये भी इक्वल होगा और एंगल ए और एंगल ई ये भी इक्वल होगा, मतलब एक ऊपर का और एक इधर नीचे वाला, फिर इधर एक ऊपर वाला ए और angle E. That means angle B equals to angle F, angle B equals to angle F, angle A equals to angle E, angle A equals to angle E, angle C equals to angle H. उसके बाद एंगल सी और एक बाहर वाला, एक यहाँ पे अंदर वाला एंगल सी और एंगल एच ये भी इक्वल होगा। इसी तरह एंगल डी और एंगल जी ये भी इक्वल होगा। और इस एंगल को बोलते हैं क्रॉस्पॉन्डिंग एंगल। क्रॉस्पॉन्डिंग एंगल कौन-कौन सा हो गया? एंगल बी और एंगल एफ इक्वल होगा, एंगल ए और एंगल ई इक्वल होगा, इसी तरह एंगल सी और एंगल एच इक्वल होगा, एंगल डी और एंगल जी इक्वल होगा, और इसको बोलते हैं हम लोग क्रॉस्पॉन्डिंग एंगल। उसके बाद हम लोग देखेंगे एंगल सी और एंगल ई इक्वल होगा, मतलब ये जो पैरेलल लाइन के अंदर फोर एंगल्स है, सी डी ई और एफ, यहाँ पे एंगल एफ है, यहाँ पे एंगल सी और एंगल ई, अंदर वाला ये और ये इक्वल होगा और यहाँ पे एंगल डी और एंगल एफ इक्वल होगा। Angle C equals to angle E, मतलब angle C equals to angle E और angle D equals to angle F, angle D equals to angle F. इसको बोलते हैं हम लोग ऑल्टरनेट एंगल। एंगल सी और एंगल ई, एंगल डी और एंगल एफ इक्वल होगा और इसको हम बोलते हैं ऑल्टरनेट एंगल। उसके बाद सबसे ऊपर वाला एंगल ये और इधर वाला सबसे नीचे, ये कोना और ये कोना, एंगल ए और एंगल एच इक्वल होगा, एंगल बी और एंगल जी इक्वल होगा यहाँ पे। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि कोई भी लाइन को अगर एक दूसरा लाइन कट कर रहा है तो उस सिचुएशन में जो ये एंगल ए होता है और एंगल बी होता है, इसको हम बोलते हैं एडजेसेंट एंगल। और एडजेसेंट एंगल का सम हमेशा वो कितना होता है 180, मतलब एंगल ए और एंगल बी कितना होगा 180, मतलब हमेशा नहीं, इस सिचुएशन में कितना होगा 180। मतलब एक इसको हम स्ट्रेट एंगल भी बोलते हैं। अगर हाफ सर्कल बना रहा है कहीं पे तो वहाँ पे 180 एंगल बनाएगा। यहाँ पे एंगल ए एंगल बी क्या हो जाएगा, यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि एंगल ए और एंगल बी क्या है, adjacent angle. Thank you so much.